नमस्कार, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम पेचिस में Merc Sol लें या Merc cor इस विषय पे चर्चा करेंगे। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। इन दोनों औषधि का मुंह से लेकर एलिमेंट्री कैनाल के संपूर्ण हिस्से पर प्रभाव पड़ता है। इसी प्रभाव के कारण पेचिस में इसका विशेष महत्व है। पेचिस में इसका मुख्य लक्षण मल के साथ आंव तथा खून का आना है। मल आने के बाद भी मरोड़ बना रहता है। रोगी मल निकलने के बाद भी जोर लगाता रहता है, यद्यपि और मल नहीं आता। कभी बस न होने के लक्षण को homeopathic पुस्तकों में Never-get-gone-feeling का नाम दिया गया है। Merc cor में भी यह सेम लक्षण पाया जाता है, परंतु दोनों में भेद यह है कि अगर मल के साथ आंव का भाग अधिक हो, देखें पहले यह समझ लें कि आंव क्या है। इसका मतलब शरीर में एल्ब्यूमिन बढ़ा हुआ है या उसके शरीर में पूरी तरह सर्कुलेशन एल्ब्यूमिन का नहीं हो रहा। इसी से या तो Pakhana, Neta, Khakhar आदि के रूप में निकलता रहता है। अब अगर शौच करते वक्त निकले तो वह आंव कहा जाता है। अब इस आंव में सफ़ेदी, चिकनाई ज़्यादा और खून का भाग कम हो तब Merc Sol अधिक लाभ करता है, और अगर मल के साथ खून का भाग अधिक हो, आंव का भाग कम हो, तब Merc cor अधिक लाभ करता है। पेचिस में नक्स वोमिका और रस्टक्स भी दिए जाते हैं, परंतु उनमें Merc Sol से उल्टा लक्षण है। Merc Sol में तो मल आने के बाद भी मरोड़ बना रहता है और प्यास नहीं रहता। नक्स और रस्टक्स के मल आने के बाद रोगी को शांति पड़ जाती है, मरोड़ नहीं रहता, फिर भले ही दोबारा जाना पड़े। नक्स में बार बार तो जाना पड़ता है, टट्टी पूरी नहीं आती, परंतु नक्स तथा रस्टक्स दोनों में एक बार जाने के बाद उस समय मरोड़ नहीं रहता। मर्क और सल्फर में रोगी कमोड पर बैठा रहता है, जोर लगाता रहता है। मर्क कमोड से उठता नहीं, नक्स बार बार कमोड की शरण में जाता है। यही इन चारों मेडिसिन के बीच का अंतर है, Merc Sol, Merc cor, nux vomica और रस्टक्स में। तो जैसा कि मैंने बताया कि अगर आंव का भाग अधिक हो, खून का भाग कम हो तो आपको Merc Sol इस्तेमाल करना है, और अगर खून का भाग अधिक, आंव का भाग कम हो तो आपको Merc cor इस्तेमाल करना है। किस पोटेंसी में इस्तेमाल करें ये समझ लें तो थर्टी पोटेंसी ओके है, आप थर्टी पोटेंसी बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर रोग नया है तो थर्टी सी एस में आप ले लें, दिन में तीन बार ले लें, दो दो बूंद करके जीभ पर टपका लें। और अगर बहुत पुराना है, ये समस्या आपको दस साल से चला आ रहा है या पाँच साल से चला आ रहा है, तो आप दो सौ सी एच या वन एम का इस्तेमाल बिल्कुल कर सकते हैं। रोग को यह पूरी तरह से जड़ से मिटा जाएगा। अगर ऐसा पेचिस है जैसा मैंने बताया है तो आप बिल्कुल इस्तेमाल कीजिएगा, बिल्कुल रोग जड़ से ठीक हो जाएगा। आशा है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरे इससे लाभ प्राप्त कर सकें।